नमस्का नेक्स्ट नाइन यूज नेशन देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोन सरी कोरुना वाइरस महामारी से जूज रहे चीन ने दुनिया के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक होलसेल मार्किट को बंद करने का फैसला किया है इस अपते सुम्बार को चीन का एलेक्ट्रो सिटी में तेजी से बढ़ रहे कोविड मामलों के बाद जारी किया गया है आपको दारे दुनिया के सबसे बड़े इलेक्ट्रोनिक मार्किट में कारोबारियों को अधिकारिक आदेश जारी किये गए हैं इस पैसले के तहत गुरुवार तक मार्किट बंद रहेगा जिससे टॉप चिप मेकर सेमी कंडेक्टर मेनुफेक्टरिंग डिनाशनल कॉर और एपल सप्लायर फॉक्स कॉन को भी इन यमों का पालन करने के लिए कहा गया है इन सबी कंप्यों को क्लोज लूप सिस्टम फॉलो करना होगा जिससे प्रोडक्शन शिडियूल ट्रैक पर बना रह इस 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 एरिया में मौझूद सभी बिजनिस को गुरुवार तक के लिए बंद कर दिया गया है आपको दादें यहां सिफ्टॉमार्केट फार्मेशी और हॉस्पिटल खुल सकते हैं इसके लावा सभी दुकाने तब तक बंद रहेंगी जब तक अगले आदेश नहीं जाते रेस्टरों तक सस्पेंड हैं लोकेवल टेक अवे ले सकते हैं चीन का यह बजार अगर ज्यादा दिनों तक बंद रहा तो इसका साथ दुनिया भर के टेक्नोलोजी मार्केट पर पड़ेगा तो फिलाल की इस खबर में इतना ही इस कवर पर कोई भी अपडेट होगी तो मागों जुरू बताएंगे तब तक लिए आप जुटरें हमारे साथ धन्यवाद